Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. So यहाँ पर आज हम बात करने वाले इस वीडियो के अंदर Indowind energy limited company, जो कि एक अच्छी खासी कंपनी है, तो उसके अंदर आज जो यहाँ पर हमें 5% का सर्किट लगते हुए देखने को ज़रूर मिला है। बट उसके साथ साथ में यहाँ पर हम बात करेंगे कि इस कंपनी में निवेश करने लायक है या नहीं, कंपनी क्या काम करती है, कंपनी के फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट यहाँ पर हमें किस तरह के देखने को मिल सकते हैं, तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करने वाले हैं इसी वीडियो में। सो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और उसके साथ साथ में अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को dailystock को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। So let's begin. तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले कंपनी के बिजनेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो कंपनी है that is Indowind energy limited company, जो कि टोटली एंगेज्ड है किसके अंदर, that is wind के फार्म्स होते हैं वो बनाने में, और उसी के साथ साथ में उनको बनाने के बाद जो है ये सेल करती है। मतलब फॉर एग्जांपल अगर कोई कंपनी को रिक्वायरमेंट है विंड फार्म की, फॉर एग्जांपल 1 एकड़ की ज़मीन के अंदर, तो ये कंपनी क्या करती है, उस विंड फार्म को बनाती है और उसको एक अच्छे ऐसे प्राइस पर बेचती है और उसके थ्रू इसका कंपनी का जो है प्रॉफिट हमें देखने को मिलता है। तो उसके थ्रू इस कंपनी का जो है मेन बिजनेस लाइन यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। तो ये हो गया कंपनी का बिजनेस। अगर मैं यहाँ पर कंपनी के मार्केट कैप की बात करूँ तो यहाँ पर इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन निकल कर आता है वो है 141.34 करोड़ का इस कंपनी का जो है यहाँ पर हमें मार्केट कैपिटलाइजेशन देखने को मिल रहा है, जो कि इस कंपनी को जो है एक स्मॉल कैप स्टॉक जरूर बना देता है। और उसके साथ साथ में यहाँ पर जो है शेयर की जो फेस वैल्यू है वो है 10 रुपीज़। अगर मैं यहाँ पर कंपनी के बीटा के बारे में बात करूँ तो वो है 0.37, जो कि आपको बताता है कि अगर यहाँ पर इंडाइसेस के अंदर अगर आपको यहाँ पर जो है 1% का प्राइस मोमेंटम देखने को मिलता है तो इस शेयर के अंदर भी आपको ऑन एन एवरेज बेसिस पर 0.37% का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। करंटली यहाँ पर इंडस्ट्री के प्राइस टू अर्निंग के हिसाब से कंपेयर करें तो काफ़ी महंगे प्राइस टू अर्निंग पे शेयर जो है यहाँ पर हमें जरूर ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। प्राइस टू बुक के हिसाब से देखें तो शेयर का जो प्राइस है वो काफ़ी अच्छा और काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे देखने को मिल रहा है। That is price to book निकल रहा है शेयर का 0.62 और बुक वैल्यू शेयर की 25.46 रुपीज़। तो यहाँ पर करंटली जो प्राइस पर share market में यहाँ पर हमें ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है वो बुक वैल्यू से काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे जो शेयर यहाँ पर हमें ट्रेड होते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये भी जो की पॉइंट है यहाँ पर हमें ध्यान रखना चाहिए। 2018, 19, 2020 as well 2021 के अंदर हर साल के अंदर एक चीज़ काफ़ी कॉमन देखने को मिली जो यहाँ पर है कि कंपनी का जो भी रेवेन्यू है वो एक स्टेगनेंट वे में यहाँ पर जो हमें स्लोली स्लोली यहाँ पर हमें डिक्रीज होते हुए जरूर देखने को मिल रहा है। बट 2018 एज वेल एज 19 के अंदर यहाँ पर जो है कंपनी ने लॉस जनरेट किया था, जो कि 2020 एज वेल एज 2021 के अंदर यहाँ पर जो है कंपनी प्रॉफिट स्टेज में यहाँ पर हमें थोड़ी बहुत आती हुई ज़रूर देखने को मिली है। ऑल दो इतना अच्छा सा प्रॉफिट नहीं कमाया बट फिर भी प्रॉफिटेबल स्टेज के अंदर यहाँ पर हमें जो है कंपनी आते हुए देखने को मिली है। बट फिर भी यहाँ पर कंपनी ने पिछले 3 क्वार्टर में किस तरह का परफॉर्मेंस किया है तो वो भी हम इस वीडियो में ज़रूर देखने वाले हैं।
शेयर होल्डिंग पैटर्न कंपेयर करते हैं इस कंपनी का तो that is company जो खुद के जो प्रमोटर्स है उनका इस कंपनी में निवेश that is 45.82-87% का जो इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर कंपनी के प्रमोटर द्वारा किया गया हुआ है। DII का भी एक अच्छा सा निवेश that is 4.46% का जो इन्वेस्टमेंट है वो यहाँ पर कंपनी के DII that is domestic institutional investors जो होते हैं उन लोगों द्वारा किया गया हुआ है। और मोर देन that is 49.668% का जो निवेश है वो यहाँ पर जो है कंपनी के नहीं बट पब्लिक इन्वेस्टमेंट, मतलब आप जैसे और मेरे जैसे जो रिटेल कैटेगरी इन्वेस्टर्स होते हैं उन लोगों द्वारा किया गया हुआ है। सो यहाँ पर अगर हम ओवरऑल बेसिस पर भी देखने जाए कंपनी के यहाँ पर जिस तरह से यहाँ पर हमें कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिल रहा है तो इतना भी ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पर हमें इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को नहीं मिल रहा है। बट नॉनदलेस यहाँ पर कंपनी का जो अगर समझ लो कंपनी का जो प्रमोटर इन्वेस्टमेंट है वो अगर समझ लो मोर देन 50% होता तो मेरे हिसाब से और ज़्यादा अच्छा ऐसा पॉजिटिव सेंटीमेंट यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता था। रेवेन्यू स्टेटमेंट कंपेयर करते हैं इस कंपनी तो पिछले 3 क्वार्टर में यहाँ पर कंपनी ने किस तरह के नतीजे देखने को मिले हैं यहाँ पर, तो कंपनी का यहाँ पर सबसे पहले जो रेवेन्यू देखने को मिल रहा है मार्च 2020-21 के अंदर यहाँ पर कंपनी ने 2 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कंपनी ने टोटल इनकम जनरेट की थी और उसके सामने यहाँ पर जो है कंपनी ने नेट प्रॉफिट अगर हम देखने जाए तो no profit as well as no loss का यहाँ पर हमें स्टेज देखने को मिल रहा है। मार्च जून 2021 के अंदर 6 करोड़ रुपीस का यहाँ पर कंपनी ने जो है रेवेन्यू जनरेट किया था और उसके सामने यहाँ पर कंपनी ने सिर्फ 1 करोड़ रुपीस का ही प्रॉफिट जनरेट किया हुआ है। सो यहाँ पर जो कंपनी का बिजनेस लाइन है, जो टॉप लाइन है उसके अंदर ज़्यादा हमें इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिल रहा है, बट फिर भी सितंबर 2021 के अंदर जो कंपनी की टॉप लाइन है वो यहाँ पर बढ़कर हो चुकी है 8 करोड़ रुपीस और उसके सामने भी नो प्रॉफिट नो लॉस यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। ऑल्दो ये जो स्मॉल कैप कंपनी जिसका जो मार्केट कैप की अगर बात करते हैं तो काफ़ी कम इस 141 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है और उसके सामने यहाँ पर जो कंपनी के जिस तरह से रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं, जिस तरह का कंपनी का बिजनेस देखने को मिल रहा है, वो बताता है कि यहाँ पर जो कंपनी का बिजनेस है वो काफ़ी स्मॉल लाइन में यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। और उसी के साथ साथ में अगर हम यहाँ पर कंपनी के अगर रेशियोज भी कंपेयर करते हैं तो काफ़ी मिनिमल यहाँ पर हमें लेवल पर देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहला जो रेशियो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है वो है कंपनी का रिटर्न ऑन नेटवर्थ या फिर रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज। तो ये आपको बता दें कि कंपनी के अंदर मार्केट में जितना भी इक्विटी है उस इक्विटी के ऊपर यहाँ पर कंपनी कितना परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट जनरेट कर पाती है। तो वो था इस कंपनी का 2019 मार्च के अंदर -6.11%, मार्च 2020 के अंदर 0.02% एज वेल एज मार्च 2021 के अंदर 0% का यहाँ पर जो है कंपनी के अंदर हमें यहाँ पर जो है रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज देखने को मिला है, जो कि काफ़ी नेगेटिव बात है। और ROC की भी अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, जो कि आपको बता दूं कि कंपनी के अंदर मार्केट में जितना भी capital that is return on capital employed, तो that is mixture of both, that is debt as well as equity of course. So उसके ऊपर यहाँ पर जो है कंपनी कितना परसेंट ऑफ प्रॉफिट जनरेट कर पाती है, तो वो भी था इस कंपनी का -0.2% इन the March 2019, मार्च 2020 के अंदर -0.09% एज वेल एज मार्च 2021 के अंदर 0.8% का यहाँ पर जो है कंपनी का ROC percentage देखने को मिला है। ROA के बारे में बात करें रिटर्न ऑन एसेट परसेंटेज, तो यहाँ पे इंडिकेट करता है कि यहाँ पर कंपनी के अंदर मार्केट में जितना भी एसेट है, that is company के जितनी भी एसेट्स है उन एसेट के ऊपर यहाँ पर कंपनी कितना परसेंट ऑफ प्रॉफिट जनरेट कर पाता है। तो वो था इस कंपनी का मार्च 2019 के अंदर -4.05%, मार्च 2020 के अंदर सॉरी 0.01% एज वेल मार्च 2021 के अंदर 0% का यहाँ पर जो है कंपनी हमें ROA देखने को मिल रहा है। अगर हम उसके साथ साथ में डेट टू इक्विटी की बात करें तो यहाँ पर ऑफकोर्स कंपनी जो डेट है वो रिड्यूस जरूर होते हुए देखने को मिल रहा है, बट यहाँ पर जो कंपनी है टॉप लाइन है as well as bottom line जो है उसके अंदर यहाँ पर ज़्यादा ग्रोथ देखने को नहीं मिल रहा है। That is debt to equity 2019 में 0.46 से 0.44 पर के रेशियो फॉर्म में हुआ था। मार्च 2020 के अंदर, मार्च 2021 के अंदर 0.25 as well as interest coverage ratio की भी अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो जो कि आपको बता दें कि कंपनी के अंदर क्या कैपेसिटी है मार्केट में इंटरेस्ट पे करने की, तो वो था इस कंपनी 2019 के अंदर -0.07, मार्च 2020 के अंदर -0.05 एज वेल एज मार्च 2021 के अंदर 1.13% का यहाँ पर जो है हमें कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो देखने को मिला है। अगर मैं करंट लेवल के हिसाब से बात करूँ तो अभी जो शेयर ऑल टाइम हाई के पास ही जहाँ पर ट्रेड होते हुए देखने मिला नियरली। अगर आज की बात करूँ तो 15.75 पे इसने क्लोजिंग दी है और 5% का अपर सर्किट यहाँ पर हमें देखने को मिला है। सो मेरे point of view के हिसाब से कंपनी पर जो टॉप लाइन है बॉटम लाइन है काफ़ी वीक देखने को मिल रहा है। एज ऑन the time है यहाँ पर कंपनी प्रॉफिट नहीं कमा पा रही है, बहुत ही छोटा इन्वेस्टमेंट। और यहाँ पर जो है कंपनी के अंदर मैं यहाँ पर बात करूँ तो काफ़ी ज़्यादा ऑपरेटिव जो है मूवमेंट्स यहाँ पर हमें देखने को मिल सकती है। So investment point of view के हिसाब से बात करूँ तो यहाँ पर हमें कॉशियस ज़रूर रहना चाहिए, बट उसी के साथ साथ में यहाँ पर जो कंपनी का बिजनेस लाइन है वो काफ़ी अच्छा है। सो यहाँ पर अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो मेरे आपसे अगर इस शेयर में थोड़ी बहुत अगर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलती है तो ही आप इस कंपनी में निवेश करने का सोचिएगा। सो होप करता हूँ कि आपको इंडो विंड एनर्जी कंपनी के बारे में यहाँ पर हमने जिस तरह से एनालिसिस समझा है आपको, वो यहाँ पर आपको अच्छे से समझ गया होगा और उसके ऊपर आपको अपना क्या डिसीजन लेना है वो भी आपको पता चल गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आपको इस कंपनी रिलेटेड या फिर इस कंपनी डेटा रिलेटेड कोई डाउट या फिर क्वेरी है तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा। Thank you.